जो निगेटिव कंडक्टर होता है, निगेटिव कंडक्टर को रिटर्न वायर भी बोलते हैं। रिटर्न वायर मतलब पॉजिटिव से करंट निगेटिव में जा रही है तो पॉजिटिव से जाएगी, निगेटिव से वापस आएगी, तो इसीलिए रिटर्न वायर भी कहते हैं, रिटर्न वायर भी कहते हैं, ठीक है। ये चीज़ है, हो गया। अब एक चीज़ ध्यान से देखना है, यहाँ पर जो है हमें इस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हमें दोनों कंडक्टर के बीच में लोड को जोड़ते हैं। हम यहाँ पर जो है, हम यहाँ पर दो कंडक्टर, गलत हो गया थोड़ा, इस सिस्टम में, इस सिस्टम में पॉजिटिव तथा निगेटिव कंडक्टर के बीच लोड को जोड़ते हैं, लोड को जोड़ते हैं, लोड को क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमारा क्या है, एक हमारा पॉजिटिव कंडक्टर है और एक क्या है, निगेटिव कंडक्टर है। तो इसमें मान लीजिए हमारा कोई लैंप हो गया, लैंप हमने जोड़ दिया, ठीक है, हमारा क्या हो गया, लैंप जोड़ दिया, हमने क्या जोड़ दिया, मोटर जोड़ दिया, ये हमारा मोटर है। तो लोड हमेशा पैरेलल में जुड़ेंगे, लोड हमेशा किसमें जुड़ेंगे, पैरेलल में हमारे लोड क्या होते हैं, जुड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो लोड को वोल्टेज मिलता है, वी वोल्ट मिलता है, समझ में आया। यहाँ पर एक चीज़ लिखना पड़ेगा कि ये जो हमारे लोड हैं, ये हमारे क्या है, लोड हैं, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर लोड को वी वोल्टेज, वोल्टेज मिलता है। यहाँ पर लोड को जो है वी वोल्टेज क्या होता है, मिलता है। समझ में आया। देखिए ये जो डीसी टू वायर सिस्टम है, इसका प्रयोग जो है यहाँ पर लिख दे रहे हैं, DC two wire system, DC two wire system का प्रयोग टीएक्स लाइन में किया जाता है, टीएक्स लाइन में किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में इसका बहुत कम यूज होता है।
होता है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में कम यूज होता है, लेकिन यूज होता है। जैसे आपका D C three wire system हो गया तो ऐसी जगहों पर क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। आगे मैं आपको उसको बताऊंगा, ठीक है। इसे मैं मिटा दे रहा हूँ। तो इसमें लोड को वी वोल्टेज मिलता है, यहाँ पर लोड को जो है वी वोल्टेज मिलता है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। थ्री वायर कौन सा है, थ्री वायर है ना, three wire DC system, DC distribution system. तो three wire DC distribution system में तीन कंडक्टर होते हैं, इसमें तीन कंडक्टर, कंडक्टर होता है, होता है। दो आउटर कंडक्टर, आउटर कंडक्टर तथा दो आउटर कंडक्टर होते हैं तथा एक कंडक्टर हमारा न्यूट्रल होता है जो कि बीच में होता है, और एक मिडिल कंडक्टर होता है। एक क्या होता है, तथा तीसरा मिडिल कंडक्टर, कंडक्टर होता है, मिडिल कंडक्टर होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये हमारा सिस्टम है, ये है, ठीक है। अब यहाँ पर एक मिडिल कंडक्टर भी होगा, ये वाला। तो अब यहाँ पे जो वोल्टेज मिलेगा, देखिए एक तो यहाँ पे वी वोल्टेज, ये हमारा प्लस होगा और ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और ये क्या होगा, नेगेटिव होगा, और ये न्यूट्रल होगा, ये वाला क्या होगा, न्यूट्रल होगा, न्यूट्रल वायर है। ये कौन सा वायर है, न्यूट्रल वायर, ठीक है। अब प्लस और न्यूट्रल के बीच में आपका वी वोल्टेज मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे भी हमें क्या मिलेगा, वी वोल्टेज मिलेगा। और यहाँ पर जब हमें ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, टू वी वोल्टेज मिलेगा पॉजिटिव और नेगेटिव कंडक्टर के बीच। और पॉजिटिव और न्यूट्रल के बीच में हमें क्या मिलेगा, वी वोल्टेज मिलेगा। यहाँ पे भी हम लोड को जोड़ सकते हैं और यहाँ पे भी हम लोड को क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, और यहाँ पे भी हम लोड को क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। समझ में आया? ये सब हमारे क्या है, लोड है, लोड है, लोड है। अब देखिए कुछ लोड ऐसे होते हैं जिनको ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है, तो जब ज़्यादा वोल्टेज की हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम पॉजिटिव और निगेटिव के बीच जोड़ देंगे, जब कम वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी तो पॉजिटिव और न्यूट्रल के बीच जोड़ देंगे। समझ में आया? तो ये चीज़ ध्यान देना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमें वी वोल्टेज मिलेगा और यहाँ पे टू वी वोल्टेज मिलता है। इस लोड को टू वी वोल्टेज मिलेगा, इसको वी वोल्टेज मिलेगा, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक है, यहाँ पर इसमें, इसमें पॉजिटिव या निगेटिव कंडक्टर, कंडक्टर तथा न्यूट्रल, न्यूट्रल के बीच, न्यूट्रल के बीच वी वोल्टेज मिलता है, वी वोल्टेज मिलता है। क्या मिलता है? वी वोल्टेज मिलता है। देखिए पॉजिटिव और न्यूट्रल के बीच या फिर निगेटिव और न्यूट्रल के बीच में तो कितना वोल्टेज मिल रहा है? वी वोल्टेज मिल रहा है। अगला, इसमें पॉजिटिव तथा निगेटिव कंडक्टर के बीच टू वी वोल्टेज मिलता है, टू वी वोल्टेज, वोल्टेज मिलता है। ये सिस्टम पिछली बार की अपेक्षा क्या है, ज़्यादा बढ़िया है। जिसको टू वी वोल्टेज चाहिए वो लोड को यहाँ पर जोड़ेगा, जिसको वी वोल्टेज चाहिए वो लोड को यहाँ पर जोड़ेगा। समझ में आया? तो ये चीज़ आपको यहाँ पे क्या करना है, ध्यान देना है। तो दो आउटर कंडक्टर के बीच में आप ये बोल सकते हैं कि आउटर कंडक्टर के बीच में voltage two V, outer conductor, outer conductor में क्या मिलेगा, टू वी मिलेगा। और जबकि एक outer conductor, two outer conductor, hmm, between, अ, यहाँ पर लिखेंगे मिलता है between outer conductor, outer conductor two volt है। ठीक है, between outer conductor and neutral, outer conductor and neutral के बीच कितना मिलेगा, वी वोल्ट मिलेगा। क्या मिलेगा, वी वोल्ट हमें क्या होगा, मिलेगा। ठीक है, तो देखिए जहाँ पे, जैसे मान लीजिए लैंप हो गया, लैंप वगैरह हो गया, लाइट हो गया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे सिंगल फेज लाइट के लिए, जैसे लाइट हीटर के लिए हम वी वोल्ट लेंगे। कितना लेंगे, वी वोल्ट, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज रेटिंग हमें कम की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। यहाँ पर जैसे लाइट हीटर, लाइट हो गया हमारा, क्या हो गया, हीटर हो गया। तो लाइट मान लीजिए यहाँ पे लाइट जोड़ सकते हैं, यहाँ पे क्या जोड़ सकते हैं, हीटर जोड़ सकते हैं, कुछ भी जोड़ दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन जहाँ पर हमें लो वोल्टेज की ज़रूरत पड़ेगी, तो जैसे लाइट हो गया, बल्ब हो गया हमारा, उसको लो वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है, हीटर हो गया, उसको भी लो वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो हम पॉजिटिव और निगेटिव के बीच जोड़ेंगे, पॉजिटिव और न्यूट्रल के बीच जोड़ेंगे, या फिर निगेटिव और न्यूट्रल के बीच हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ठीक है। लेकिन जहाँ पर ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत है, जैसे मोटर हो गया, एग्जाम्पल के तौर पर इसके लिए क्या, ये जहाँ कहाँ पर यूज करेंगे, जैसे मोटर, मोटर में कौन सा motor, DC motor, DC motor, motor को थोड़ा ज़्यादा सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है ना, तो वहाँ पर हम इसका क्या करेंगे, यूज करेंगे। अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करूं, डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का अगर एप्लीकेशन की बात करूं, तो इसका यूज हम कहां पे कर सकते हैं, इसके बारे में हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। ये इसके एडवांटेज हैं कि इसमें वी वोल्टेज और टू वी वोल्टेज दोनों मिल रहा है हमें, ठीक है। तो distribution system, DC distribution system के एडवांटेज की अगर मैं बात करूं तो इसका कहाँ पर यूज होता है, जैसे variable speed application, variable speed application कहाँ पे यूज होता है, डीसी ड्राइव में, डीसी ड्राइव। तो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं जहाँ पर डीसी ड्राइव का यूज किया जाता है, मतलब डीसी सप्लाई पर वहाँ पर बहुत सारी मोटरें क्या होती हैं, चलती हैं। तो वेरिएबल स्पीड प्राप्त करने के लिए हमें डीसी ड्राइव की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर हम डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा वेरिएबल स्पीड एप्लीकेशन, तो वेरिएबल स्पीड एप्लीकेशन हो गया। फिर इलेक्ट्रोकेमिकल एप्लीकेशन अगला है, इलेक्ट्रोकेमिकल एप्लीकेशन। इलेक्ट्रोकेमिकल एप्लीकेशन का मतलब है कि जैसे बैटरी हो गया, देखिए बैटरी का मतलब जैसे आ, क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस के माध्यम से आ, क्या कहते हैं, छोटे छोटे लोहे के टुकड़े पर जो है लेप चढ़ाया जाता है इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस के माध्यम से, जिसे इलेक्ट्रोप्लेटिंग के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। तो अब इसको देखेंगे तो ये कहाँ पर, जैसे आपका आ, क्या कहते हैं, बैटरी हो गया, बैटरी हो गया, इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया, इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया, ऐसे बहुत जगहों पर इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस का यूज किया जाता है, ठीक है। तो जैसे बैटरी में भी इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस होता है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में भी होता है, तो ऐसी जगहों पर हम इसका यूज करते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और अगला पॉइंट आपका क्या है, जैसे इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन, इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन जैसे रेल, रेलवे, वहाँ पे भी आप क्या कर रहे हैं, डीसी सिस्टम का यूज करते हैं। तो इसका ये रहा आप आपका application, DC DC distribution system का एप्लीकेशन का, ठीक है, ये आपका एप्लीकेशन हो गया। तो आपका डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अभी डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में और सारी चीज़ें बाकी हैं जिसके बारे में हम आगे आपको क्या करेंगे, बताएंगे, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।